Hey everyone, welcome to Tastyvegrecipe. बिना चीनी के एकदम क्विक और इजी तरीके से हम बनाएंगे makhana laddu. इसे आप आराम से एक महीने तक स्टोर कर सकते हैं एयर टाइट कंटेनर में। चलिए शुरू करते हैं। makhana laddu बनाने के लिए यहाँ पे मैंने एक चम्मच के जितना घी ले लिया है। जैसे ही घी गर्म हो जाए इसमें डाल देंगे दो कप मखाने। मीडियम फ्लेम पर हम मखाने को भून लेंगे कंटिन्यूसली चलाते हुए जब तक कि वो एकदम क्रिस्प नहीं हो जाते। This laddu is full of proteins, vitamins and minerals. बड़ों से लेकर बच्चों के लिए बहुत फ़ायदेमंद है। तो मखाना हमारे अच्छे से रोस्ट हो गए हैं, इन्हें मैंने एक प्लेट में निकाल के रख दिया है साइड में। उसी पैन में और एक चम्मच घी डाल दीजिए और दो टेबलस्पून के जितना गोंद ले लिया है, इसे हम फ्राई कर लेंगे मीडियम फ्लेम पर। देखिए गोंद भी अच्छे से स्वेल हो गया है। अब इसे भी आप साइड में निकाल लीजिए उसी प्लेट में जिसमें मखाना निकाला था। सेम पैन में आप डाल दीजिए एक चौथाई कप के जितना बादाम और काजू। इसे चलाते हुए रोस्ट कर लीजिए जब तक ये अच्छे से भुन नहीं जाते। देखिए कितने अच्छे से भुन गया है ये, ब्राउन मार्क्स आ गए हैं इसके ऊपर। इसे भी हम उसी प्लेट में निकाल लेंगे। अब सेम पैन यूज़ किया है मैंने और उसमें डाल दिया है आधा कप के जितना सूखा हुआ ग्रेट किया हुआ नारियल। वैसे आप चाहे तो नारियल का बुरादा भी यूज़ कर सकते हैं ग्रेट करने की जगह। लो टू मीडियम फ्लेम पर इसे भून लीजिए। हाई फ्लेम मत कीजिएगा यहाँ पे, वरना हमारा जो नारियल है ना वो बहुत जल्दी कलर चेंज करता है, वो जल भी सकता है। अब जो मखाने, गोंद और ड्राई फ्रूट्स हमने भूने थे ना, उसे हम एक ग्राइंडर के जार में डाल देंगे। याद रखिए सिर्फ यही चीज़ें डाली है मैंने, और जो कोकोनट था ना जिसे भूना था उसे नहीं ऐड किया है। आप चाहे तो वो भी डाल सकते हैं। इन्हें अच्छे से ग्राइंड कर लीजिए। जो भुना हुआ कोकोनट है मैं बाद में ऐड करूँगी ऊपर से, और अच्छे से इसे मिक्स कर लेंगे। अब चीनी वगैरह तो हमने कुछ इसमें ऐड की नहीं है, तो मिठास के लिए क्या डाला जाए, चलिए उसका भी इंतज़ाम हो जाएगा। यहाँ पे एक चम्मच मैंने घी डाल दिया है और उसमें डालेंगे तीन चौथाई कप के जितना गुड़। गुड़ आप अच्छी क्वालिटी का लीजिए, डार्क कलर का, ऑर्गेनिक हो तो और भी ज़्यादा बेटर। दो चम्मच पानी डाल दीजिए और सारा का सारा गुड़ जो है उसे अच्छे से मेल्ट कर लीजिए। फिर मेल्ट किया गुड़ हम इसमें डाल देंगे laddu के मिश्रण में और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इनिशियली आप स्पून से मिक्स कीजिएगा क्योंकि काफ़ी गर्म है, और फिर हल्के हल्के हाथों से मिक्स कर लीजिए बाद में। देखिए एकदम अच्छे से ये बन जाएगा और laddu बन जाएंगे इसके। लेकिन अगर आपका laddu नहीं बन रहा है तो आप इसमें चाहे तो किशमिश डाल दीजिए और ग्राइंडर जार में दो तीन मिनट के लिए चला लीजिए, अपने आप बनने लगेगा इसका laddu. बहुत ही हेल्दी है, इम्यूनिटी बिल्ड करने में मदद करता है, इसलिए एक laddu का सेवन तो हमें रोज़ करना चाहिए। इसे स्टोर कीजिए एयरटाइट कंटेनर में, एक महीने तक तो ये ख़राब नहीं होगा। इसे टिफ़िन में दीजिए या फिर इवनिंग snacks में, और एल्स ब्रेकफास्ट के साथ इसे एंजॉय कीजिए दूध के साथ। Thanks for watching. Bye.